है। ए आंसर आ रहा है, ओके। कैसे ए आंसर क्यों किया? जिन पियाजे क्यों, जिन पियाजे क्यों बात करेंगे स्कीमा की, जेंडर स्कीमा लिखा है ना, ये सिर्फ स्कीमा थोड़ी है, मेंटल स्कीमा। अगर आपको फिर भी बोलते हैं ना कि मेंटल स्कीमा की बात की गई तो हम लोग एक बार से पियाजे के बारे में सोच सकते थे, राइट। यहाँ पर जेंडर की बात की गई है, जेंडर स्कीमा की बात की गई। जेंडर स्कीमा मीन्स क्या होता है अभी हम लोग इसको डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। पहले आंसर करिए, डी आंसर यहाँ पर करेक्ट होगा। SANDra BAM जो है इनके द्वारा जो है जेंडर स्कीमा की बात की गई है। मतलब आप किसी भी इंसान को देखकर उसका क्या स्कीमा डेवलप करते हैं, लाइक ये मेल है तो ये इसको जो है किस प्रकार के टॉयज से खेलना पसंद होगा, फीमेल हो गई है ना, कोई लड़की हो गई तो उसको डॉल वगैरह और हमारा जो किचन सेट आता है उससे खेलना पसंद होता है। तो ये स्कीमा डेवलप कर लेना, किससे रिलेटेड, जेंडर से रिलेटेड, वो जेंडर स्कीमा होगा। इसको आप यहाँ पर एक बार से अच्छे से समझ लीजिए। इसने बोला है कि जो जेंडर स्कीमा डेवलप होता है वो किसके थ्रू होता है, कौन-कौन सी चीज़ें वहाँ पर लगती है, तो कॉग्निशन, यानी कि वही जो आप स्कीमा बोल रहे थे ना कि हम क्या सोचते हैं चीज़ों के बारे में, हमारी जो समझ शक्ति होती है, लाइक हमारी जो अंडरस्टैंडिंग होती है चीज़ों को लेकर, एक तो कॉग्निशन यहाँ पर काम आता है और एक वो चीज़ काम आती है कि लोग क्या बोलते हैं या फिर समाज ने क्या इमेज डेवलप कर रखी है मेल के लिए और फीमेल के लिए, है ना। तो ये चीज़ें कॉग्निशन, एक कॉग्निटिव एबिलिटी या फिर कॉग्निटिव डेवलपमेंट, सीडी आप इसको बोल लें, और एक सोशल लर्निंग आप इसको बोल लीजिए या फिर सोशल डेवलपमेंट ही बोल लो, है ना। या फिर समाज ने जो भी चीज़ें निर्धारित कर रखी है और आपने उसकी अंडरस्टैंडिंग या आपने उसका स्कीमा कैसे डेवलप किया है, इन दोनों को मिलाकर बनती है आपकी जेंडर स्कीमा थ्योरी। अब ये किसने दिया है या फिर ये जेंडर स्कीमा थ्योरी का कॉन्सेप्ट किसने दिया है, तो ये इनने दिया है, ठीक है। इनका नाम क्या है, अभी क्वेश्चन में आपसे पूछा था, SANDra BAM जो है इन्होंने ये वाला, अ, बोल सकते हैं ये वाली थ्योरी यहाँ पर दी है और इन्होंने एक्सप्लेन किया है पूरा अच्छे से, इसको एक्सप्लेन किया हुआ है कि कोई भी स्कीमा आपका डेवलप होता है ना वो किसके थ्रू होता है, आपके सेल्फ एस्टीम के थ्रू होता है, ठीक है। सेल्फ एस्टीम यानी कि आप अपने बारे में क्या सोचते हैं या लोग जो है आपको देखकर क्या अंदाज़ा लगाते हैं, मतलब उसका एक स्कीमा आपके बारे में बन चुका है कि हाँ लड़की है तो उसको यही कार्य करने होंगे, उसके लिए ये ये काम अलॉट किए गए हैं उसको, राइट। तो ये सेल्फ एस्टीम यहाँ पर हो गया, ठीक है। एक चीज़ और क्या होगी, एक चीज़ हम लोग बोल सकते हैं influence on the processing on social information, समाज आपके बारे में क्या सोच रहा है, ठीक है, ये वाली चीज़ हो गई। सोसाइटी ने कुछ मान्यताएं या कुछ टर्म्स बना रखी है, है ना, तो वो वाली चीज़ें इन तो, अ, हम लोग बोल सकते हैं ये थर्ड वाला जो है सोशल बिलीफ जो है, समाज ने बता दिया है कि हाँ एक फ़ीमेल को ये कार्य करना है, एक मेल को ये कार्य करना है, ठीक है। ये वाला एक आप खुद अपने बारे में क्या सोच कर रखते हो ये वाली चीज़, और उस पर क्या प्रभाव पड़ रहा है समाज का, है ना, वो वाली चीज़। तो इन तीनों से मिलकर जो चीज़ बनी है वो एक जेंडर स्कीमा यहाँ पर बना है, राइट। तो ये किसने दिया है, SANDra BAM ने यहाँ पर दिया। एक थ्योरी और आएगी, उसके साथ भी हम लोग इसको एक बार और डिस्कस कर लेंगे, दोनों को कंपेयर कर लेंगे। एक थ्योरी और है इसके, इससे रिलेटेड, ओके। यहाँ तक क्लियर है, एक बार से और क्वेश्चन को देख लो।
लिंग स्कीमा, जेंडर स्कीमा का सिद्धांत सैंड्रा बैम के द्वारा यहाँ पर दिया गया है। सैंड्रा मेल है या फीमेल? ये फीमेल है, ठीक है, दिख रहा है ना, इमेज में दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर देखना चाहे तो आप एक बार और देख सकते हैं। Gender schema are building block of knowledge we have about each other. हम एक दूसरे के बारे में क्या सोचते हैं, है ना, वो जेंडर स्कीमा होता है। ये यहाँ पर एक स्टीरियोटाइपिंग क्रिएट कर देता है, एक स्टीरियोटाइप यहाँ पर बन जाता है पुरुष को लेकर और महिला को लेकर। लाइक एक पुरुष जो है उसका व्यवहार किस तरीके से होना चाहिए, लाइक हम लोगों ने एक बना रखा है ना, हम लोगों ने भी एक स्कीमा डेवलप कर रखा है पुरुषों को लेकर कि लड़के कभी रोते नहीं हैं, तो वो भी क्या है कि स्टीरियोटाइपिंग ही है। हमने एक स्कीमा डेवलप कर लिया है, लड़कियाँ रोती रहती है, लड़के कभी रो नहीं सकते, या फिर कपड़ों को लेकर कि लड़कों की ड्रेस है, ये लड़कियों की ड्रेसेस है, या फिर उनके रोल्स को लेकर, राइट। तो ये सारी की सारी चीज़ें किसके अंदर आती है, स्कीमा के अंदर आती है, ठीक है। अब ये जो है इसके अंदर एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है थर्ड नंबर वाला है, इसको देख लेते हैं। Gender schema become less rigid with experience and knowledge. जैसे जैसे आप अपने नॉलेज को इंक्रीज़ करते हैं, जैसे जैसे आपके पास अनुभव आते हैं, ये जो आपने एक स्कीमा बना रखा है ना वो धीरे धीरे ख़त्म होता जाता है। हम लोग देखते हैं ना कि जो जिसको नॉलेज है या फिर जो इन चीज़ों को समझता है कि भेदभाव नहीं करना चाहिए लड़कियों और लड़कों के बीच में, तो ये चीज़ें क्या है, जेंडर स्कीमा धीरे धीरे क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। यदि आपके पास अनुभव है और यदि आपके पास नॉलेज है, मतलब आपकी अंडरस्टैंडिंग है कि इन दोनों के बीच में भेदभाव नहीं होना चाहिए, वो वाली चीज़ें कैसे होती है, धीरे धीरे कम होती जाती है। किससे, आपके नॉलेज से, राइट। यहाँ तक क्लियर है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखिए, आंसर करिए तब तक। कैसे क्वेश्चन पूछ रहे हो, किसने दिया है ये थ्योरी? तो क्वेश्चन में यही तो पूछा था कि ये थ्योरी जो है किसने दी है, तो हमने बोला था सैंड्रा ने दी है, यही तो क्वेश्चन में था। <laughs> हाँ, थ्योरी तो है, सब जगह है। क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखो।